नमस्कार, आप देख रहे हैं VK news और मैं हूं आपके साथ शिल्पा गुप्ता। पीएम नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर हर जगह धूम मची हुई है। ऐसे में खबर आ रही है कि नरेंद्र मोदी को मिला जन्मदिन का शानदार तोहफा, जिसकी कीमत जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। जी हां, इस उपहार की कीमत है पूरे 11 करोड़ रुपए। जी हां, कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक अनोखी पहल करते हुए देश भर से मिलने वालों अपने उपहारों को नीलाम करने का फैसला किया था। नीलामी के लिए रखे गए सामानों की एक प्रदर्शनी दिल्ली स्थित राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में लगाई गई है। अभी प्रदर्शनी लगे 2 दिन हुए हैं, लेकिन नीलामी की धमाकेदार शुरुआत हो गई है। नीलामी से मिली रकम गंगा की सफाई के लिए नमामि गंगे प्रोजेक्ट में दान कर दी जाएगी। बता दें, इन उपहारों में सबसे ज्यादा चर्चा में 3 उपहार हैं, जिन्हें करोड़ों रुपए में खरीदा गया है। पीएम की लोकप्रियता का आलम यह है कि इन उपहारों के लिए लोग हैरान कर देने वाली बोली लगा रहे हैं। जी हां, पीएम के अंग वस्त्रम गमछे की बोली 11 करोड़ रुपए लगी है, तो PSLV C7 के धातु से बने मॉडल की कीमत 1 करोड़ रुपए पहुंच गई है। अंग वस्त्रम का मूल्य 500 रुपए और PSLV C7 की कीमत 2000 रुपए रखी गई थी। साथ ही एक कलश जिस पर हीरे का एक नारियल भी रखा हुआ है, इसे 1 करोड़ रुपए से कुछ ज्यादा की बोली लगाकर खरीदा गया है। ये उपहार गुजरात के सीएम विजय रूपानी ने PM Modi को गिफ्ट किया था और इसका बेस प्राइस महज 18,000 रुपए रखा गया था। पीएम की तस्वीर और संदेश वाली एक स्मृति चिन्ह की कीमत भी 1 करोड़ रुपए से थोड़ी ज्यादा लगाई गई है। इसका बेस प्राइस तो सिर्फ 500 रुपए रखा गया था। आपको बता दें, PM Modi को अपने जन्मदिन पर इससे बेहतर तोहफा क्या मिल सकता है। PM Modi को मिले जिन उपहारों की नीलामी चल रही है, उनमें वो प्रसिद्ध तस्वीर भी है जिसमें वो अपने जन्मदिन के मौके पर अपनी मां से आशीर्वाद ले रहे हैं। एक फ्रेम में मड़वाए हुए इस तस्वीर का बेस प्राइस महज 500 रुपए रखा गया था, लेकिन इसे खरीदने के लिए अब तक 10 लाख रुपए की बोली लग चुकी है। साथ ही आपको बता दें, इसकी अंतिम बोली अभी नहीं लगी है। पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में एक रैली के दौरान पीएम को ये तस्वीर भेंट की गई थी। बता दें, इससे पहले भी पीएम के उपहारों की नीलामी हो चुकी है। पीएम के तौर पर मोदी के पहले कार्यकाल में मिले उपहारों की नीलामी 27 जनवरी से 9 फरवरी 2019 तक चली थी। 4000 से अधिक उपहारों की नीलामी से मिला पूरा धन नमामि गंगे परियोजना को अर्पित किया गया था। वहीं इस बार भी पूरा धन नमामि गंगे परियोजना को ही अर्पित किया जाएगा। पीएम को मिले इन उपहारों की नीलामी 14 सितंबर को शुरू हुई है और ये 4 अक्टूबर तक जारी रहेगी। कुल 2772 उपहारों को नीलामी के लिए जारी किया गया है और अगर आप भी इनमें से कोई उपहार खरीदना चाहते हैं तो pmmemento.government.in नामक वेबसाइट पर जाकर ई नीलामी के जरिए खरीद सकते हैं। इसके अलावा साल 2015 में प्रधानमंत्री का सूट नीलाम हुआ था जो 4.31 करोड़ रुपए में बिका था। सूरत के हीरा कारोबारी लालाजी पटेल ने इस सूट को अपने नाम किया था।
इसके साथ साथ अंग वस्त्रम व PSLV C7 की बोली प्रक्रिया से हटा दी गई है। नीलामी प्रक्रिया से जुड़े लोगों के मुताबिक फिलहाल बोलियों की जांच की जा रही है। अगर इन्हें संदिग्ध पाया गया तो इन उपहारों की नए सिरे से बोली लगेगी। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है। पीएम के जन्मदिन के मौके पर पूरे देश में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इस मौके पर उनके संसदीय क्षेत्र वाराणसी के संकट मोचन मंदिर में सोने का मुकुट चढ़ाया गया है। इतना ही नहीं, लोक कलाकारों ने भी PM Modi के जन्मदिन पर खास उनके लिए गीत भी गाए। PM Modi के एक प्रशंसक अरविंद सिंह ने सोमवार को वाराणसी के संकट मोचन मंदिर में 1.25 किलो सोने का मुकुट चढ़ाया। उन्होंने कहा कि मैंने संकल्प लिया था कि यदि दोबारा मोदी जी की सरकार बनती है तो मैं भगवान हनुमान को सोने का मुकुट अर्पित करूंगा। पूरा वाराणसी समेत देश भर में इस बात की चर्चा हो रही है। बता दें, 29 जुलाई को अरविंद सिंह मुकुट के साथ पीएमओ पहुंचे थे। PM Modi ने मुकुट का अवलोकन करते हुए स्पर्श किया था। पीएम के जन्मदिन से एक दिन पहले मुकुट को काशी वासियों की तरफ से हनुमान जी को अर्पित करने से पहले विधिवत पूजन किया गया। बाद में मुकुट मंदिर के महंत को सौंप दिया गया। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें और देखते रहें VK news. शुक्रिया।